चलिए दोस्तों, आपको कुछ अलग तरीके से बताते हैं कि लोभ का विलोम शब्द क्या होता है और आज के इस वीडियो के अंदर आपको लोभ के विलोम शब्द के बारे में हम अच्छे से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं, ताकि आप लोभ के विलोम शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि वे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देते हो उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। और वहीं पर अगर हम लोभ के विलोम शब्द की बात करते हैं तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि हिंदी व्याकरण के अनुसार लोभ का विलोम शब्द संतोष होता है। यानी दोस्तों लोभ का विलोम शब्द संतोष होता है और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि लोभ का विलोम शब्द संतोष होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इन्हें और भी अधिक अच्छी तरह से याद करना चाहती हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लोभ का अर्थ क्या है और संतोष का अर्थ क्या होता है। तो आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं कि लोभ का अर्थ क्या होता है। दोस्तों लोभ का हिंदी में अर्थ होता है लालच, यानी जिसे हम लालच कहते हैं यह लोभ होता है। और वहीं पर अगर हम संतोष के अर्थ की बात करते हैं तो दोस्तों संतोष का हिंदी में अर्थ होता है तृप्ति, यानी जिसे हम तृप्ति के नाम से जानते हैं वही संतोष है। तो इस तरह से दोस्तों आपने अब समझा कि लोभ का अर्थ क्या है और संतोष का अर्थ क्या है। तो आप अब ये और भी अधिक अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि लोभ का विलोम शब्द क्या होता है। तो आइए दोस्तों अब हम एक बार इसके बारे में फिर से बात करते हैं कि लोभ का विलोम शब्द क्या होता है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि हिंदी व्याकरण के अनुसार lobh ka vilom Shabd संतोष होता है, यानी दोस्तों lobh ka vilom Shabd संतोष है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि लोभ का विलोम शब्द संतोष होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।